हे फ्रेंड्स, तो काफी क्विक रिव्यू में बात कर लेते हैं फाइनली hotstar डिज्नी प्लस पर रिलीज हुई फिल्म Cuttputlli की, जिसके ट्रेलर में ही ये बात पता चल चुकी थी कि ये फिल्म असल में साल 2018 की तमिल फिल्म रत्सासन की रीमेक है। लेकिन फिर भी ट्रेलर को देखकर थोड़ी बहुत जो उम्मीद बची हुई थी अब वो फाइनली फिल्म देखकर मेरी पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है, जिस पर मैं अभी ही आपसे ये बात क्लियरली खुलकर कहूँ कि अगर आपने फिल्म का ओरिजिनल वर्जन देख रखा है, भले से ही हिंदी या फिर उसकी ओरिजिनल तमिल लैंग्वेज में, तो मुझे लगता है कि आपको आपका समय इस फिल्म पर बर्बाद करना चाहिए, क्योंकि ये फिल्म एग्जैक्ट वही करते हुए हमें कुछ भी नया नहीं देती। इनफैक्ट ओरिजिनल की कंपैरिजन में ये फिल्म कहीं पर भी स्टैंड करने लायक नहीं, क्योंकि फिल्म को इतनी तेजी की रफ्तार से भगाया गया है कि सारी की सारी डिटेलिंग को ही उठाकर कचरे के डब्बे में डाल दिया गया। क्योंकि अक्षय कुमार को घाई थी अपनी दूसरी फिल्म में काम करने की, जिसका असर हमें इस फिल्म में देखने के लिए मिलता है। यानी कि अक्षय कुमार की एक्टिंग घटिया से भी घटिया है, जिसमें वो किसी भी तरीके की एफर्ट डालते हुए नजर नहीं आ रहे। और ऐसा ही कुछ फिल्म की लीड एक्ट्रेस का भी है, हालांकि उनका काम फिल्म में इतना ज्यादा है नहीं, लेकिन जितना भी है उसमें बस वो आकर हमारा टाइम ही वेस्ट करती है और फिल्म के कुछ गाने भी। और फिर ऐसे ही बाकी दूसरे कुछ एक्टर्स की बात कर ले तो सरगुन मेहता, गुरप्रीत गुग्गी का भी काम कुछ उसी तरीके का है इस फिल्म में, जिसमें ज्यादातर तो हमें मेहनत करते हुए चंद्रचूर सिंह ही नजर आए, जिनकी एक्टिंग आपको कन्विंसिंग लगती है। और इसके अलावा जितने भी एक्टर आपको स्क्रीन पर नजर आते हैं वो अगेन अक्षय कुमार की तरह फिल्म में बस पैसे बटोरने के लिए आए हैं, यानी कि पूरी तरीके से टाइम पास करने के लिए, क्योंकि ये फिल्म ना तो किसी सीरियस मोमेंट में सीरियस होती है और यहाँ तक कि किसी अच्छे फन से मोमेंट में भी नहीं। और बात रही विलन की, तो उसकी भी बैक स्टोरी को पूरी तरीके से जस्टिस ना देते हुए बस यही कोशिश की गई है कि विलन ज्यादा से ज्यादा फिल्म में छुपा रहे, जिस पर अगर नई ऑडियंस की बात की जाए तो उनकी नजर में ये फिल्म काफी क्विकली पकड़ में आ सकती है कि असल में किलर कौन है, और जिन लोगों ने ओरिजिनल वर्जन देख रखा है उनकी तो बात ही छोड़ दो। यानी इस फिल्म की अगर कमियां निकाला जाए तो वो भर भर कर निकलेगी, जिस पर मैं नहीं चाहता कि मैं आपका टाइम इस फिल्म की तरह वेस्ट करूं। जिनके अगर कुछ अच्छी चीजों की अब बात की जाए तो वो है फिल्म की अच्छी लोकेशंस और कुछ कुछ काफी माइनर से पॉइंट्स की सिनेमेटोग्राफी, और बाकी बची कुची कसर फिल्म के थोड़े बहुत बीजीएम पूरी कर देते हैं। यानी इन चीजों को छोड़ आपको फिल्म में बाकी कोई भी चीजें बिल्कुल भी अच्छी देखने के लिए नहीं मिलेगी। इनफैक्ट ये चीज भी समझ नहीं आती कि मेकर्स ने रीमेक के नाम पर ये किस तरीके का कचरा बनाकर लोगों के सामने प्रेजेंट कर दिया है। हालांकि उन्हें ये चीज बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल गई थी कि ये थिएटर मटेरियल फिल्म नहीं है, इसलिए ये फिल्म हमें सीधे hotstar डिज्नी प्लस पर देखने के लिए मिली है, जिस पर अगेन मैं कहूंगा मैं तो बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा कि आप अपना टाइम दो। और अब उस हिसाब से फिल्म को रेटिंग वाइज बांटा जाए तो वो मास ऑडियंस जिनके लिए ये फिल्म एकदम ही फ्रेश है, तो उनकी नजर में ये फिल्म सीधे सीधे बी का स्कोर करती है और देखी हुई ऑडियंस के लिए सीधे सी का। जिसके बाद बात करें क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स का प्यार इस फिल्म को जो बेमतलब का मिल रहा है, यानी कि प्रमोशन के चक्कर में जो मिल रहा है, उसके हिसाब से उनकी नजर में इस फिल्म की रेटिंग बनती है सीधे सीधे ए माइनस की।
जिनसे हटकर मैं इस फिल्म को सीधे सीधे डी की कैटेगरी यानी बहुत ही घटिया कैटेगरी में रखूंगा, क्योंकि मेकर्स ने ओरिजिनल के मामले में जैसे कि मैंने कहा किसी भी तरीके का एफर्ट नहीं लगाया है। इनफैक्ट अगर इसे रीमेक ही करना था तो कई सारे चेंजेस के साथ रीमेक कर कर लोगों के सामने प्रेजेंट किया जा सकता था, क्योंकि ओरिजिनल तमिल फिल्म भी उस मामले में इतनी भी परफेक्ट नहीं है जिसमें कई सारे ऐसे लूप्स हैं जिन्हें हटाकर इस फिल्म की बस स्टोरी को अडेप्ट कर कर बहुत सारे चेंजेस किए जा सकते थे, जो कि अनफॉर्चुनेट इस फिल्म ने बिल्कुल भी नहीं किया है, आई मीन इस फिल्म के क्रिएटर्स ने। इसलिए अब यहीं पर खत्म कर देते हैं इस वीडियो को। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.